सावन के सोमवार के पूजा विधि निम्नलिखित है। सामग्री: शिवलिंग या शिव जी की मूर्ति, जल, दूध, दही, घी, शहद और गंगा जल, पंचामृत, बिल्वपत्र, धतूरा, सफेद फूल, चावल, फल और मिठाई, धूप, दीप, अगरबत्ती और कपूर, चंदन, भस्म, रोली और मौली, श्रीफल, नारियल। पूजा विधि। एक स्नान एवं शुद्धिकरण। सबसे पहले स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करें। पूजा स्थल को साफ करें और वहां गंगाजल छिड़ककर शुद्ध करें। दो शिवलिंग स्थापना। पूजा स्थल पर शिवलिंग या शिव जी की मूर्ति स्थापित करें। तीन ध्यान एवं आवाहन। शिव जी का ध्यान करते हुए उनका आवाहन करें। चार अभिषेक। सबसे पहले शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, फिर पंचामृत, दूध, दही, घी, शहद और गंगा जल से अभिषेक करें। अंत में फिर से जल चढ़ाएं। पाँच श्रृंगार। चंदन, भस्म और रोली से शिवलिंग का श्रृंगार करें। बिल्वपत्र, धतूरा और सफेद फूल अर्पित करें। छह आरती एवं भोग। धूप, दीप, अगरबत्ती और कपूर जलाकर शिव जी की आरती करें। उन्हें फल, मिठाई और श्रीफल का भोग लगाएं। सात मंत्र जाप। नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। शिव चालीसा और अन्य शिव स्तुति का पाठ करें। आठ प्रसाद वितरण। अंत में प्रसाद वितरित करें और सभी को बांटें। व्रत का पालन। दिन भर उपवास रखें और फलाहार करें। ब्रह्मचर्य का पालन करें। भगवान शिव का ध्यान और भजन करें। समापन। पूजा समाप्ति के बाद भगवान शिव से क्षमा प्रार्थना करें और उनकी कृपा के लिए धन्यवाद दें। इस विधि से सावन के सोमवार की पूजा करने से भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है।